सन 1936 में श्रीमन मार्तंड Manik Prabhu महाराज की महासमाधि हुई और श्री शंकर Manik Prabhu महाराज प्रभु पीठ पर आसीन हुए। अपने गुरुजनों की परंपरा को और अधिक सुदृढ़ बनाते हुए केवल दस वर्षों के अपने अल्प कार्यकाल में महाराज श्री ने संप्रदाय के प्रचार प्रसार के लिए भगीरथ प्रयास किए। श्री शंकर Manik Prabhu महाराज ने संस्थान की प्रबंध व्यवस्था में नियमबद्धता लाकर विविध उत्सव महोत्सवों के आयोजनों को तथा परंपराओं और पद्धतियों को एक सुव्यवस्थित स्वरूप प्रदान किया। सन 1945 के फाल्गुन मास में एकाएक महाराज श्री का स्वास्थ्य बिगड़ा और 28 फरवरी को फाल्गुन वद्य द्वितीया के दिन महाराज श्री अपने नश्वर देह को त्याग कर प्रभु चरणों में लीन हुए। त्रिकालदर्शी महाराज श्री को अपने निर्याण का दिन पहले से ज्ञात होने के कारण महाराज श्री ने स्वयं कुछ दिन पूर्व सोलापुर के अपने प्रिय शिष्य बाबूराव वैकुंठ को चिट्ठी लिखी और समाधि विधि के लिए लगने वाले वस्त्र आदि सारी सामग्री जो यहाँ उपलब्ध नहीं होती, वह लाने की आज्ञा दी। बाबूराव वैकुंठ नहीं जानते थे कि यह सारा सामान महाराज श्री ने किस लिए लाने को कहा है। वे सामान लेकर जब माणिकनगर पहुँचे, तब उन्हें पता चला कि महाराज श्री नहीं रहे। श्रीमत्तारणवत्सरे षट्षडष्टैके तथा फाल्गुने, पक्षे कृष्ण च सौम्यवासरमिदं रात्रौ द्वितीयांगने। श्रीमच्छङ्करमाणिकप्रभुवरो प्राप्तो सदाचित् सुखम। चिन्मार्ताण्डपदे विलीन भवतु सच्चिद्घनम माणिकम। प्रतिवर्ष फाल्गुन वद्य द्वितीया को वेदांत सप्ताह के पहले दिन महाराज श्री की पुण्यतिथि निमित्त समाधि मंदिर में महापूजा के पश्चात अपराह्न काल में आराधना का विधान परंपरानुरूप संपन्न होता है।